Hello friends, welcome back to our YouTube channel mining Sardar Ravi Shankar. आज हम लोग पिछला जो ECL का एग्ज़ाम हुआ है उसका क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कॉपी और पेन ज़रूर निकाल लें, क्योंकि मैं मैं उतना एडिटिंग करके और ये करके वीडियो नहीं डाल पाता हूँ। मैं जो है आपको बता दे रहा हूँ, आप क्या कीजिए, कॉपी और पेन निकाल लीजिए, आप वीडियो देखते जाइए और उसको प्लीज़ नोट करते जाइए। वैसे में क्या होगा, आपको भविष्य में जब भी इसका ज़रूरत पड़ेगा तो आपके पास आपका कॉपी अवेलेबल रहेगा आपके पास। बार बार फ़ोन देख करके उसको पढ़ना आज के टाइम पे हमको नहीं लगता अच्छा अच्छा चीज़ है, क्योंकि फ़ोन जो है डिस्ट्रैक्शन ज़्यादा करता है और एडुकेशन कम देता है। तो चलिए कॉपी निकाल लीजिए, हम भी कॉपी निकाल लिए हैं, पेन भी निकाल लिए हैं। आपसे ज़्यादा मेहनत तो लग रहा है हमको ही करना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं। देखिए <clears throat> 2018 में जो ECL का एग्ज़ाम हुआ था उसमें क्वेश्चन क्या क्या पूछा था। सबसे पहले जो क्वेश्चन मैं बताऊंगा उसमें आप क्या क्या चीज़ नोट कीजिएगा। ये देखिएगा कि क्वेश्चन पूछा क्या क्या था। दूसरा चीज़ क्वेश्चन का स्टैंडर्ड क्या क्या था। तीसरा चीज़ इस बार जो सिलेबस दिया है ECL वो और पिछला साल जो क्वेश्चन पूछ चुका है वो, दोनों के बीच कुछ सिमिलैरिटीज़ है या नहीं है। जैसे कि जो सिलेबस वो इस बार अपलोड किया है, क्योंकि देख रहे हैं बहुत क्लियर सिलेबस वो दे दिया है इस बार, वो चीज़ और पिछला बार जो क्वेश्चन पूछा था वो चीज़, दोनों के बीच कुछ सिमिलैरिटीज़ है कि नहीं। अगर सिमिलैरिटीज़ है तो मतलब कि वो पहले भी उसी सिलेबस के अनुसार क्वेश्चन पूछता था। तो ये सब छोटा छोटा चीज़ को ना खुद से एनालिसिस कीजिएगा, हर चीज़ दूसरे के भरोसे में मत रहिएगा। यूट्यूब पे आपको बहुत सारा चैनल मिल जाएगा जो बस क्वेश्चन प्रोवाइड करा दिया। क्वेश्चन प्रोवाइड करा देने से किसी का एग्जाम क्रैक नहीं होने वाला है, जब तक वो बंदा खुद से मेहनत करके उसका एनालिसिस नहीं करेगा। थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा देगा आप, बस आपका चिड़िया उड़ जाएगा माथा के ऊपर से। इसलिए हम जो आपको क्वेश्चन बताएंगे ना वो थोड़ा अलग ढंग से बताएंगे। हम क्वेश्चन भी बताएंगे, क्वेश्चन के साथ साथ उससे मिलता जुलता और क्या क्या चीज़ उसमें हम लोग डिस्कस कर सकते हैं ये भी चीज़ बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है minimum height of travelling travelling roadways. आप देखिए ये क्वेश्चन बहुत कॉमन क्वेश्चन है। आपको लगता है कि ये क्वेश्चन आपको मतलब बहुत हाई फाई तैयारी करने की ज़रूरत है इस क्वेश्चन के लिए कि ट्रैवलिंग रोडवेज का मिनिमम हाइट कितना होना चाहिए। ये जनरल सा क्वेश्चन है, हर जगह इसका आंसर मिल जाएगा। तो इसको हम लोग हम लोग और एक चीज़ क्या कर रहे हैं ना कि पूरा क्वेश्चन का एक अलग से भी एनालिसिस किया है कि इसमें जीके का क्वेश्चन, मतलब जीके कहने का मतलब कि सब्सिडरी के बारे में क्वेश्चन कितना क्वेश्चन पूछा गया, 50 में से आखिर कितना क्वेश्चन है जो जीके मतलब सब्सिडरी जीके के बारे में पूछा गया। तो मैं बहुत सारा एनालिसिस किया हूँ इस क्वेश्चन का कि क्वेश्चन का स्टैंडर्ड क्या है, बहुत ज़्यादा हाई स्टैंडर्ड है या लो स्टैंडर्ड है। तो ये सब चीज़ मैं वीडियो के बीच में बताते रहूँगा। जैसे ये जो minimum height of travelling roadways था ये ईजी क्वेश्चन में आता है और बहुत जनरल क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन है टाइप ऑफ कोल माइंस, तो टाइप ऑफ कोल माइंस में एक हो जाता है अंडरग्राउंड माइंस, एक हो जाता है ओपन कास्ट माइंस और एक हो जाता है मिक्स टाइप का। ये आप ऑप्शंस जैसा, अब तो मेरे को इतना दिन के बाद ऑप्शंस याद नहीं है कि ऑप्शंस क्या था, तो ऑप्शंस के अनुसार आप इसका आंसर भी इजीली दे सकते हैं। थोड़ा कॉमन सेंस यूज़ कीजिएगा, आपको आंसर इसका आराम से हो जाएगा। अगर यही चीज़ पूछता है अंडरग्राउंड में क्या है, तो अंडरग्राउंड का मेथड के हिसाब से आपको देखना पड़ेगा कि उसमें मतलब कि अंडरग्राउंड जो चल रहा है, अंडरग्राउंड का टाइप्स अगर पूछ दे तो अंडरग्राउंड का टाइप्स का फिर अलग हो जाएगा। अंडरग्राउंड में जैसे बोर्ड एंड पिलर मेथड से चल रहा है या लॉन्ग वॉल मेथड से चल रहा है, मैकेनाइज्ड है कि सेमी मैकेनाइज्ड है, या फिर आप उसमें बहुत सारा कैटेगरी हो जाएगा। लेकिन यहाँ क्वेश्चन जो पूछा था सीधा types of mines, types of mines में या तो ओपन कास्ट होगा नहीं तो अंडरग्राउंड होगा, तो ऑप्शन जैसा रहेगा आपको देख लेना होगा। और इसके बाद क्वेश्चन पूछा था नंबर ऑफ डिप्लेरिंग मेथड, तो नंबर ऑफ डिप्लेरिंग मेथड में देखिए बहुत सारा स्टूडेंट जो था उस समय स्लाइसिंग और वो जो अर्ध चांद, पूर्ण चांद, चौकीदार ये सब होता था उसको वो समझ रहा था। लेकिन क्वेश्चन यह साफ साफ पूछा था कि नंबर ऑफ डिप्लेरिंग मेथड मतलब डिप्लेरिंग करने का कितना मेथड है। तो आप ध्यान दीजिएगा कि अगर ये बोल रहा है कि डिप्लेरिंग करने का कितना मेथड है, इसका मतलब है कि पिलर पहले से है, पिलर है तब तो हम उसको डिप्लेरिंग कर रहे हैं। तो अगर पिलर है तो इसका मतलब ये अंडरग्राउंड में हम लोग चल चुके हैं, माइनिंग हो चुका है। तो हम लोग जो डिप्लेरिंग करते हैं वो दो टाइप से करते हैं, एक स्टोइंग तरह से करते हैं और एक केविंग तरह से करते हैं। वो मत समझ लीजिएगा अर्ध चांदनी, पूर्ण चांदनी और वो जो चौकीदार, वो केविंग का ही अलग अलग मेथड हो जाता है। लेकिन अगर आपसे पूछे कि डिप्लेरिंग का मेथड क्या है तो दो, या तो भराटी करके करेंगे या तो चाल को गिरा करके करेंगे, है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ हम लोग बढ़ते हैं। हेडक्वार्टर ऑफ सीआईएल पूछा था, इसको मैं जीके के कैटेगरी में रख रहा हूँ। मैं जैसे 50 क्वेश्चन लिखा हूँ जिसमें से मुझे लगभग 8 से 10 ऐसा क्वेश्चन मिल रहा है जो सब्सिडरी का जीके से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। तो आप ये भी ध्यान रखिएगा, सब्सिडरी का जीके का जो क्वेश्चन है वो आपको एनुअल रिपोर्ट से ही मिलेगा। 10 क्वेश्चन आपका एनुअल रिपोर्ट में रखा हुआ है उसका आंसर, वो आपको उसी में से छान के निकालना रहेगा। तो खैर आप चिंता मत कीजिए, एनुअल रिपोर्ट का भी मैं रात को एनालिसिस करता हूँ, 9 से 12 के बीच में मैं एनुअल रिपोर्ट ही पढ़ता हूँ और उसका नोट्स बनाता हूँ। बहुत जल्दी आपको वो भी अवेलेबल करवा दूंगा। तो हेडक्वार्टर ऑफ सीआईएल जैसे आप जान रहे हैं कहाँ पे है, है ना, कलकत्ता में है। तो ये भी जनरल क्वेश्चन के कैटेगरी में हम इसको मानते हैं, ये कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं है। आप एक और चीज़ नोटिस कीजिएगा कि क्वेश्चन का लेवल हार्ड नहीं होता है, स्टूडेंट उसको ज़बरदस्ती हार्ड बना देता है। अब इतना पढ़ लेता है। अभी एक मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे एक देख रहे थे, कोई बंदा बोल रहा था कि मी-, एक परसेंट मीथेन में कितना एयर डस्ट होगा, कोल्ड डस्ट होगा। भाई नौकरी करना है कि नहीं करना है, ये सब नहीं पूछने वाला है। ज़बरदस्ती का चीज़, हाथी का कौथ और दांत होता है, वो सब नहीं पूछता है। जो पूछने वाला चीज़ है उसको पढ़ो तभी निकलेगा। इतना दिन से पढ़ पढ़ के रह गया, अब जो बता रहे हो उसको थोड़ा सा एनालिसिस करो उस चीज़ को कि क्वेश्चन क्या पूछता है, जो पूछता है उसी को पढ़ो ना यार। जो चीज़ नहीं पूछता है उसके बारे में विद्वान बन के थोड़ी पीएचडी करना, पहले नौकरी ले लो इसके बाद पीएचडी करते रहना।
देखिए हॉल रोड को जनरल ट्रैवलिंग के लिए हम लोग यूज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, ये क्वेश्चन पूछा था। इसका लेवल थोड़ा सा हम समझेंगे कि थोड़ा सा हाई था, इजी से थोड़ा सा ऊपर है। खैर कोई बहुत हार्ड क्वेश्चन नहीं है, ये सब क्वेश्चन आप लिखते जाइएगा क्योंकि पता नहीं फिर आप, हम तो बहुत याद करके हम चौंतीस पैंतीस ठो क्वेश्चन लिखे हैं। आ, एक क्वेश्चन है कि इसके बाद नेक्स्ट का क्वेश्चन हो जाता है साइज ऑफ पिलर। हाँ, साइज ऑफ पिलर, ये क्वेश्चन में क्या था कि डेप्थ दिया हुआ था और डेप्थ और विड्थ दिया हुआ था, तो हाइट ऑफ पिलर उसमें करना था। ये आपको टेबल से आपको मिल जाएगा। सीआईएल का स्थापना दिवस कब है, ये भी जीके के कैटेगरी में आता है, ये भी आपको जो है थोड़ा सा ये सब जीके वाला सेक्टर में आपको देखना पड़ेगा। Plan and section colour and logo, हाँ देखिए एक बहुत अच्छा क्वेश्चन जो हमेशा पूछता है, हर एग्जाम में पूछता है, वो क्या है कि जो प्लान रहता है उसका जो रहता है ना नक्शा में टेलीफोन कैसा दिखता है, फर्स्ट एड स्टेशन कैसा दिखता है, कौन सा लाल रंग का रहता है, कौन सा ईंटा कलर का रहता है, कौन सा हरा कलर का रहता है, ये वाला में से एक क्वेश्चन पूछता है, हमेशा देखा गया ये वाला में से एक क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। तो इसको भी आप जो है ना ये सब जो मैं बता रहा हूँ ना, ये आपको एग्जैक्ट क्वेश्चन तो हर जगह आपको अवेलेबल मिल जाए, लेकिन मैं आपको वो रेंज बता रहा हूँ जिस रेंज से क्वेश्चन को उठाया जाता है। जैसे कि अब किसी साल क्वेश्चन पूछ दिया टेलीफोन कैसा दिखता है या टेलीफोन का लोगो कैसा रहता है, तो कोई ज़रूरी थोड़ी है नेक्स्ट टाइम भी वही टेलीफोन के बारे में ही पूछेगा, नेक्स्ट टाइम कुछ और पूछेगा। तो मैं एक रेंज बता रहा हूँ कि ये जो आप देखिएगा रेगुलेशन के लास्ट पेज पे जितना भी साइन बना हुआ रहता है वो सब, वो सबको आपको याद कर लेना, उसको छोड़ना। बैरियर का क्या होता है और जो भी है बेंच मार्क का क्या होता है, ये सब आपको देख लेना रहेगा। ये भी इजी के कैटेगरी में मैं रखता हूँ, ये भी हार्ड क्वेश्चन नहीं है। इन्वायरमेंट डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, ये तो भाई जीके का क्वेश्चन है, ये तो अब आपको थोड़ा बहुत तो जनरल नॉलेज होना ही चाहिए। इसके बाद आ जाता है क्या क्या चीज़ ऐसा फैक्टर है जो पिलर का साइज को डिफाइन कर मतलब डिटरमाइन करता है। तो एक तो आप समझ रहे हैं कि पिलर का साइज किस किस चीज़ पे डिपेंड करता है, आपको सबसे पहले ये जानना पड़ेगा। आपको बुक में मिल जाएगा, जैसे डेप्थ पे डिपेंड करता है, उसका इंक्यूबेशन पीरियड पे, नहीं ये पैनल था, साइज ऑफ पैनल था, सॉरी एक पैनल भी क्वेश्चन था और पिलर भी क्वेश्चन था, दोनों क्वेश्चन था। तो आप पिलर का तो जान रहे हैं डेप्थ के हिसाब से हो जाएगा, डेप्थ जितना रहेगा उस हिसाब से और उसका चौड़ाई जिस हिसाब से रहेगा उस हिसाब से पिलर रहेगा। अब पैनल जो पूछा था, पैनल में incubation period, rate of mechanisation, ये दो चीज़ हो जाएगा। अच्छा हुआ मुझे एक और क्वेश्चन याद आ गया, size of panel, size of panel मैं भी लिख ले रहा हूँ, नेक्स्ट टाइम याद आ, याद आई कि नहीं आई कौन जानता। अब हाँ एक और क्वेश्चन था, पैनल सिस्टम हम लोग क्यों यूज़ करते हैं। तो पैनल सिस्टम हम लोग क्यों यूज़ करते हैं, ये भी एक रेंज ऑफ क्वेश्चन मतलब टॉपिक है, यहाँ से बहुत सारा क्वेश्चन अराइज किया जा सकता है। तो आप पैनल सिस्टम क्यों यूज़ किया जाता है इसको बुक में थोड़ा सा पढ़िएगा कि हम लोग को उसको सील करने में आराम होता है। कोई एक जगह जो है वो अगर फायर हो गया या उस जगह हमको कुछ डेंजर लग गया तो हम फटाक से उसको जो है स्टॉपिंग लगा के बंद कर देंगे या कुछ भी कर देंगे। तो पैनल सिस्टम का यही फ़ायदा होता है। तो चलिए ये भी एक क्वेश्चन हो गया।
माइंस में काम करने वाला एम्प्लॉय का कौन सा फॉर्म है? हाँ फॉर्म, फॉर्म भी एक रेंज है, मतलब ये फॉर्म ऐसा नहीं है कि इस एग्जाम में फॉर्म ए पूछ दिया, फॉर्म बी पूछ दिया, फॉर्म सी, फॉर्म डी पूछ दिया तो वही पूछेगा। आपको टोटल फॉर्म जितना है वो याद करना पड़ेगा। हाँ, ये एक क्वेश्चन है कि कौन सा गैस हल्का है हवा में, हवा से, कुछ चार ऑप्शंस दिया हुआ था, उसमें से हाइड्रोजन भी एक ऑप्शन था तो हाइड्रोजन हम लोग करके आए थे। कौन सा हवा सबसे भारी है, उसमें पोचा गैस भी एगो था और मीथेन था, मतलब उसमें पोचा गैस भारी था तो पोचा गैस को ही टिक मारे थे। तो डेंसिटी ऑफ वो मतलब डेंसिटी ऑफ एयर भी समझ जाइए कि कौन सा हवा भारी है कौन सा हवा हल्का है, उसका जो एलसी का कोई सब में चार्ट दिया हुआ है पाँच छः गैस का, उसको भी थोड़ा सा ध्यान रखना एक लाइन से कि कौन सबसे हल्का और कौन सबसे भारी, और पूरा आपको याद करना, वहाँ से क्वेश्चन पूछेगा। और हो जाता है देखिए E C L, C C L, ये सब जो है ना, ये सब जनरल क्वेश्चन पूछता है, आपको बहुत हाई फाई तैयारी करने का जरूरत नहीं है, लेकिन जनरल ही क्वेश्चन में आप ऑप्शंस को ढंग से पढ़िएगा तो ही आप जो है सही आंसर तक पहुंच नहीं सकिएगा, नहीं तो आधा रास्ता में गड़बड़ा जाइएगा। हाँ, percentage of flammable gas in return and general body of air, ये वाला क्वेश्चन था कि रिटर्न में कितना फ्लेमेबल इनफ्लेमेबल गैस मैक्सिमम हम लोग का होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एयर ब्रॉन डस्ट का कितना परमिसेबल लिमिट है, इस पर एक क्वेश्चन था। ईएमपी का फुल फॉर्म था। हाँ, एरिया इन ECL, ECL में कितना एरिया है, ये भी ईसीएल के जीके में आ जाता है। तो मैं आपको बताया ना कि एनुअल रिपोर्ट में पढ़ने से ये सब का आंसर मिल जाएगा। तो ये वाला भी बहुत हार्ड क्वेश्चन तो नहीं बोल सकते। टब रिलेलर कितना कितना दूरी में रखना है, ये भी बहुत जनरल क्वेश्चन है, ये भी बहुत हार्ड क्वेश्चन नहीं है। आप देख रहे होंगे कि क्वेश्चन कोई भी हार्ड नहीं है, फिर भी लड़का कैसे दो तीन गलत कर लेता है। ऐसा उसी लड़का के साथ होता है जो बहुत ज़्यादा तेज बनता है, बहुत ज़्यादा पढ़ के बाबा बनने का जो कोशिश करता है वही गलत करके आ जाता है। बाबा बनने का ज़रूरत नहीं है, पहले नौकरी लीजिए, इसके बाद बाबा साधु योगी बाबा जो बनना है बनते रहिएगा। ECL में सबसे पहले कंटिन्यूअस माइनर कहाँ लगाया गया था, ये भी उस समय का जो एनुअल रिपोर्ट था उसमें मिल गया था। तो ये भी अब इस साल का एनुअल रिपोर्ट के अनुसार कुछ हो सकता है नया चीज़ पूछेगा, जैसे झांझरा वाला एक हम बताएं कि झांझरा जो है इंडिया का सबसे ज़्यादा अंडरग्राउंड प्रोडक्टिव माइंस बन गया है। कंटिन्यूअस सीम पूछा था, कंटिन्यूअस सीम वही नौ मीटर वाला जो आपको पता ही होगा, ये भी जनरल क्वेश्चन है। ग्राहम रेशियो पूछा था। हाँ, एक और था कि स्पॉन्टेनियस हीटिंग, ये भी हम भूल गए थे, स्पॉन्टेनियस हीटिंग। तो स्पॉन्टेनियस हीटिंग से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन था। अब स्पॉन्टेनियस हीटिंग भी जो है एक बहुत बड़ा रेंज हो जाता है। स्पॉन्टेनियस हीटिंग में जैसे कि आपको बहुत सारा चीज़ पूछ देगा कि पहला साइन क्या है स्पॉन्टेनियस हीटिंग का, जैसे जो भाप मतलब पानी का ओस जैसा जमने लग जाता है, वो फर्स्ट हीटिंग ये है। फिर उसका जितना भी टाइप्स है, जितना भी फिर रेशियो के हिसाब से है, हाँ ग्राहम रेशियो का जितना भी परसेंटेज के हिसाब से है कि कब लगता है कि आग लग गया है, कब है कि फायर एकदम भड़क चुका है, कहाँ है कि स्पॉन्टेनियस हीटिंग हो रहा है, ये परसेंटेज वाला भी देख लीजिएगा थोड़ा, ये भी पूछता है। मेन मेन टॉपिक जो बता रहे हैं एकदम कॉपी पे लिखते जाइए और ये सब पॉइंट को एकदम बार बार रिवाइज किए, यही सबसे क्वेश्चन पूछेगा, कुछ नया नहीं पूछने वाला है। ये जो हम रेंज बता रहे हैं ना, इसी रेंज में से क्वेश्चन पूछेगा और आप इसी सबसे अपने खुद से क्वेश्चन बनाइए। सब चीज़ आपको बना बनाया मिल जाता है तो आप अपना माइंड का डेवलप नहीं कर पाते। आप खुद से, हम आपको रेंज बता दे रहे हैं, हम आपको टॉपिक बता दे रहे हैं कि इस जगह से क्वेश्चन अराइज हो सकता है, आप उसको खुद से रिसर्च कीजिए कि क्या क्या क्वेश्चन इसे बन सकता है। इसके बाद ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम था कि ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम कौन कब यूज करते हैं या कहाँ यूज होता है। तो ब्लास्टिंग कार्ड सिस्टम उस समय ऑप्शन था कि अंडरग्राउंड में यूज़ करते हैं कि ओपन कास्ट में यूज़ करते हैं। तो जाहिर सी बात है कि आपको पता ही होगा कि हम लोग अंडरग्राउंड में इसका यूज़ करते हैं। और चढ़ता हुआ हॉलेज पे हम लोग कौन सा अटैचमेंट फिट करते हैं, इसका ऑप्शंस मेरे को याद नहीं, लेकिन वही जो, जो बैक स्टेयर आता है उसको हम लोग यूज़ करते हैं। पिट सेफ्टी कमेटी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन था। हाँ, पिट सेफ्टी कमेटी से आप हर चीज़ पढ़ लीजिएगा कि पिट सेफ्टी कमेटी में कितना मेंबर होता है, उसका अध्यक्ष कौन रहता है, उसका जो भी चीज़ है वो चीज़ आप पढ़ लीजिएगा कि पिट सेफ्टी कमेटी में कितना वर्कर रहता है, जो भी चीज़ें, मैनेजर का क्या रोल रहता है, सेफ्टी ऑफिसर का क्या रोल रहता है, ये सब चीज़ आप एकदम डिटेल में पढ़ लीजिए। मतलब पिट सेफ्टी कमेटी से क्वेश्चन पूछ सकता है। पिट सेफ्टी कमेटी का एक छोटा सा पेज रख लीजिएगा अलग से, उसमें स्पेशल पिट सेफ्टी कमेटी से जुड़ा हुआ चीज़ को जो है थोड़ा सा अपना लैंग्वेज में लिख के रखिएगा। देखिए अभी आपके पास टाइम है, अभी एग्ज़ाम होने में डेढ़ से दो महीना है। अगर एक महीना तक आप नोट्स बनाते हैं तो आप ये जान लीजिए कि आप अपना नोट्स को जितना आराम से पढ़ने सकिएगा या जितना आराम से आप रिवाइज कर ले, आप दूसरा का नोट्स को कभी भी रिवाइज नहीं कर पाइए। हम अपना नोट्स दे देंगे, हम अपना जैसे स्क्रीनशॉट आपको शेयर भी किए थे अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, तो वो नोट्स को थोड़ा सा हमको, हम आपको समझा देंगे, तब हो सकता है आप मेरा नोट्स भी पढ़ पाइएगा। लेकिन आप जब अपना नोट्स अपना तरीके से बनाइएगा ना, शॉर्ट नोट्स, तब एक महीना आपको लगेगा टाइम नोट्स बनाने में। लेकिन एक महीने के बाद क्या होगा कि जब आप नोट्स को बना लीजिएगा, इसके बाद जब आप उसको रिवाइज कीजिएगा तो आप देखिएगा एक एक दिन में आप चार चार बुक को रिवाइज कर जाइएगा, तो वो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। इसलिए आप लोग नोट्स बनाने पे ध्यान दीजिए, अपना लैंग्वेज पे नोट्स बनाइए और ज़्यादा लाल पीला पेन से नोट्स मत बनाइए। हम आपको दिखाएंगे अपना नोट्स किस तरह से है। हम पूरा एक चैप्टर जो है दस लाइन में ख़त्म कर दिए थे। ओवरमैन हैंडबुक का एचपी सोनी, एचपी सोनी पूरा बुक हम दो से तीन पेज में ख़त्म कर दिए थे उसका नोट्स बना के। तो अब आप जान लीजिए कि दो से तीन पेज पढ़ने में आदमी को कितना टाइम लगेगा, हार्डली दस से पंद्रह मिनट लगेगा। मतलब जो बुक एचपी सोनी बंदा जो है पाँच घंटा चार घंटा में ख़त्म कर रहा था, वो मैं आपको पंद्रह से बीस मिनट में ख़त्म करवा दूंगा। उसमें जो भी मेन मेन टॉपिक है उसका अलग से नोट्स बना लिए थे हम उसी समय अपने कॉलेज एज में ही। तो आप भी अपना नोट्स बनाने का तरीका डेवलप कीजिएगा और अभी अगर बना के रखिएगा ना, अगला जितना भी एग्जाम होगा ना, इतना रिवाइज मार लीजिएगा, इतना रिवाइज मार लीजिएगा कि आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। रिवीजन ही सक्सेस का की है, ये ध्यान रख लीजिएगा। ऐसा कहा जाता है कि पढ़ने के बाद एक दिन के अंदर अंदर हम लोग जो है लगभग 25% और हफ्ता भर के अंदर अंदर 50% और महीना भर के अंदर अंदर 75% चीज़ उड़ा जाते हैं दिमाग से, अगर रिवाइज नहीं करें तो। रिवाइज का भी एक टेक्निक होता है, जो भी आप पढ़िए, सुबह पढ़े तो शाम को रिवाइज कर लीजिए, शाम को पढ़े तो सुबह रिवाइज कर लीजिए, और पहले रिवाइज कीजिए फिर नया चीज़ पढ़िए। जैसे आज सुबह अगर आप कोई चीज़ पढ़े हैं तो शाम को फिर से जब पढ़ने बैठिएगा तो शाम को पढ़ने से पहले वो पुराना चीज़ को रिवाइज कीजिएगा पहले आधा घंटा समय दे करके, इसके बाद जो है आप नया चीज़ पढ़ने बैठिएगा। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग आते हैं। इधर तो हो गया सब। इसके बाद एक क्वेश्चन है inspection by mining sirdar. Mining sirdar के द्वारा जो भी इंस्पेक्शन किया जाता है, इसमें इसका ये भी बहुत बड़ा रेंज है, जैसे कि कितना घंटा में कितना बार किया जाता है, जाते के साथ क्या करेगा, अंडरग्राउंड है तो कहाँ जाके जो उसका रेस्ट स्टेशन होता है वहाँ जा कर के रुकता है, क्या जो भी Mining sirdar से जुड़ा हुआ है या फिर वो अपना रिपोर्ट किस फॉर्म में लिखता है, है ना। हो सकता है ये भी पूछ दे कि Mining sirdar जो है अपना पूरा शिफ्ट में कितना बार इंस्पेक्शन करता है। तो ये सब चीज़। सीओ का परमिसेबल लिमिट, ये भी एक क्वेश्चन था, सीओ का कितना परमिसेबल लिमिट है। वर्कमैन इंस्पेक्टर, ये क्वेश्चन बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, कभी 1500 दे देगा, कभी 1600 दे देगा, कभी 1800 दे देगा वर्कर, कभी 900 दे देगा। आप देखिएगा सीसीएल में एक क्वेश्चन आया था कि 1700-1800 मैन पावर है तो उसमें कितना वर्कमैन इंस्पेक्टर होगा, तो बहुत आदमी दो मार के आ गया था। तो वर्कमैन इंस्पेक्टर और workman inspector from mining discipline, ये दोनों में अंतर होता है। खाली अगर वर्कमैन इंस्पेक्टर पूछ रहा है तो आपको इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, माइनिंग तीनों को जोड़ना होगा, तीन को तो मिनिमम हो गया। इसके बाद जो उसका नियम है वो हिसाब से अगर बढ़ता है तो एक दो बढ़ा के चार पाँच करना है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपको मतलब माइनिंग का दो रखना तो आप दो आंसर मार करके आ जाइएगा। आप इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल का वर्कमैन इंस्पेक्टर को कभी मत भूलिएगा। और क्वेश्चन को देखिएगा, क्वेश्चन जैसा डिमांड करेगा उस हिसाब से ऑप्शन का सिलेक्शन रहेगा हम लोग का। कोल जो है सेडिमेंट्री रॉक है, इससे एक क्वेश्चन था, इसका एग्जैक्ट क्वेश्चन हमको याद नहीं है क्या था, लेकिन यही था, सेडिमेंट्री रॉक कोल से जुड़ा हुआ कुछ था। इंडिया में कोयला का मेन यूज किस चीज़ में किया जाता है, ये क्वेश्चन था। तो ये जो है जान रहे थर्मल पावर प्लांट में हम लोग इसका मैक्सिमम यूज़ कर रहे हैं अभी इंडिया में। डिफ्लेयरिंग का परमिशन कौन देता है, ये एक क्वेश्चन था। Equipments of open cast mining, मतलब आपको चार ये दे देगा, मशीन का नाम दे देगा, उसमें से एक जो रहेगा ओपन कास्ट का रहेगा, बाकी तीन जो है अंडरग्राउंड का रहेगा। तो आपको देखना रहेगा कि कौन सा ओपन कास्ट का है, या फिर अंडरग्राउंड के बारे में रोड हेडर दे देगा, या लॉन्ग वाल का एक मशीन दे देगा, एलएचडी दे देगा, और एक को आपको दे देगा डंपर। तो आपको पूछेगा कि इसमें से कौन सा मतलब ओपन कास्ट में यूज होता है या कौन सा अंडरग्राउंड में यूज होता है। तो इसका भी एक बहुत बड़ा रेंज है। आप हर मशीन के बारे में कम से कम एक एक बार देख लीजिएगा कि कौन मशीन कहाँ यूज होता है। ऐसा नहीं कि लोड हॉल डंपर को आप बोल दीजिएगा कि ओपन कास्ट में यूज होता है और डोजर को बोल दीजिएगा अंडरग्राउंड में यूज होता है, ये चीज़ मत कीजिएगा।
हाँ, रूफ बोल्ट से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछता है, ये जनरल सा क्वेश्चन है। डिस्ट्रक्टिव टेस्ट हो गया, कितना परसेंट का करेंगे, कितना परसेंट का हम लोग एंकरेज टेस्टिंग करेंगे, कितना घंटा में कितना लोड लगेगा, ये सब आपको बुक में मिल जाएगा। बुक वाला चीज़ हम नहीं बताने सकेंगे, हम चीज़ वो चीज़ बताएंगे जो हमको लगता है बुक में अवेलेबल नहीं है, जो आपको रियल लाइफ का एक्सपीरियंस से जो चीज़ आपको मिलना है वो चीज़ हम बताएंगे। हम आपको हर चीज़ जो बुक में लिखा हुआ वो चीज़ खोल खोल के नहीं पढ़ाने वाले, क्योंकि आप डिप्लोमा करके इंजीनियर बने हुए हैं, इतना भी आप नहीं लेला लूला है कि आपको बुक खोल खोल करके पढ़ाना पड़ जाए। आपको बस एक हम कोई हिंट दे दे कि हाँ भाई यहाँ से क्वेश्चन आने वाला है, आप फटाक से बुक खोल के वहाँ से जा करके पढ़ लीजिए। रूफ बोल्ट से हो गया, रूफ बोल्ट से जितना भी होता है, जैसे रेजिन रूफ बोल्ट हम लोग जैसे पूछ देता है कि वाटरी सरफेस में कौन सा, तो रेजिन वाला यूज़ करते हैं, या फिर जो भी है बेयरिंग प्लेट का क्या होता है, हेक्सागोनल बेयरिंग प्लेट क्या मतलब क्या काम करता है, हेक्सागोनल नट क्या, उसका थ्रेड क्या रहता है, या फिर जो रूफ बोल्ट है वो कौन कौन सा थ्योरी पे है, बीम थ्योरी की थ्योरी, स्टिचिंग थ्योरी, जो तीन ठो है वो थ्योरी पे चलता है, तो उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछ देगा। तो साइज ऑफ पैनल, हाँ, तो ये सब जो क्वेश्चन है ये हमको अभी तक याद आया, लगभग थर्टी सिक्स क्वेश्चन है। आप जो है अगर आपको वीडियो फिर से देख करके अगर आपको मन करे तो आप फिर से लिख लीजिएगा, आप लिख के रख लीजिए कॉपी पे, क्योंकि आपके पास ये क्वेश्चन रहेगा ना। आप जैसे कि क्या होगा कि अभी जैसे ई सी एल का क्वेश्चन बताएं, फिर W C L, N C L, B C C L, C C L, सबका क्वेश्चन बताएंगे, तो आपके पास जब कॉपी में सारा क्वेश्चन लिखा रहेगा ना, तब आप एक साथ जब सारा क्वेश्चन को पढ़िएगा देखिएगा तो आपको लगेगा कि हाँ भाई किस तरह का क्वेश्चन पूछ रहा है। बार बार वीडियो देख करके आप नहीं पकड़ पाइए, वीडियो बार बार देखिए, कभी कुछ नोटिफिकेशन आएगा, कभी कुछ मैसेज आएगा, आपका कंसंट्रेशन बिगड़ जाएगा। कंसंट्रेट होकर के पढ़िए, रात भर पढ़िए, शांति में पढ़िए, लेकिन कंसंट्रेट होकर के पढ़िए। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर थोड़ा रात को, थोड़ा रात हो जाएगा, हम भी खाना वाना खा लेते हैं, क्योंकि इसके बाद फिर हमको एनुअल रिपोर्ट का नोट्स तैयार करना है आप लोगों के लिए। ECL का एग्ज़ाम आने वाला है, ECL का लगभग कल हम तेरह चौदह पेज तक पढ़े थे, उसका नोट्स भी बनाए हैं, लेकिन अब सोच रहे हैं कि ढाई सौ पेज है उसको कंप्लीट जल्दी से कर ले, उसका एक अच्छा से नोट्स बना लेते हैं, इसके बाद उसका पीडीएफ बना करके आप लोग से शेयर कर देंगे, और अगर हो पाएगा तो हम उसके पीडीएफ में, पीडीएफ तो रहेगा ही, उसके साथ साथ एक एकदम स्पेशल शॉर्ट नोट्स जो एकदम लगेगा कि हाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसका भी हम अलग से एक नोट्स बना करके अपलोड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग मेरा यूट्यूब जो चैनल है उसको शेयर भी कर सकते हैं, ताकि जो है आपके फ्रेंड्स लोग को हेल्प हो सके और मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिल सके। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं रात को।